अपने बयान बाजी को लेकर देश फर में चर्चा का विशय बने बीजेपी विधायक पनालाल शाक्य ने अपने पंचर की दुकान वाले बयान से यूटन ले लिया है युवाओ को पंचर की दुकान खोलने की सलहा देने वाले पनलाल शाक्य ने अप कलेक्टर बनने की सलहा दी है देखिये ये खात्रपो पंचर की दुकान खोल लो जिससे घर का गुजारा हो जाएगा पंचर की दुकान खोलने की देश भर में आलोचना हुई थी विपक्ष के नेता ज्यराम रमेश उसे लेकर शशी थरोर तक ने बीजेपी सरकार को घिरा था वह अब बीजेपी विधाएक पंचर की दुकान वाले बयान से योटन ले लिया है ये वाँ को पंचर की दुकान खोलने की सलहा देने वाले पंचर लाल शाके ने अब कलेक्टर बनने की सलहा दी है पाद 2000 आज में भी था, प्रेरा में मुखा मिला, तो यह सब सेहर है, क्या खंपना करो, मेरे पैंसर की दुकान की गई थी, तो इसका जिम मत्पर नहीं था, लोग पैंसर की दुकान करें, आजे आपन तो करो ना, कि अपना इक लग्स है, आपन उसको करते ना, हमने लग्स भ इस जन्में निगला लेंगे, तो अगले जन्में हो, तो अगले जन्में, आज जम होता हम सुनों, और हम लेक कोशिशित करेंगे, और हम जन्पुसिनी की मतलब विदायक बनके, एक बार अपने आपको इस्थभित करने चाहते हैं, खुल मिलाकर देखा जाए, तो अपनी बयान बाजी को लेकर देश भर में चर्चा का विशह बने, बीजेपी विधायक पन्नालाल शाक्य ने अपने पंचर की दुकान वाले बयान से यूटर ले लिया है, यो आपको पंचर की दुकान खोलने की सलह देने वाले पन्नालाल शाक्य ने अप कलेक्टर बनने की सलह ब्यूरो रिपोर्ट एम्पी न्यूस गुना